Hello friends, this is Gautam Pandey, हाजिर हूँ हमारे नए सेगमेंट के साथ जिसका नाम है बैक टू स्कूल। दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम आपके साथ अकबर डिस्कस कर रहे थे। जो हमारा चैप्टर थर्टीन है वो अभी पूरी तरह कंप्लीट नहीं हुआ, इसमें कुछ सेक्शन बचे हुए हैं, उसे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो हम देखते हैं इस वीडियो में हम अकबर की राजपूतों के साथ कैसे संबंध थे, रिलेशंस जो उनके थे राजपूतों के साथ वो कैसे थे, उसे देख लेते हैं। पहले देखिए, अकबर जब गद्दी पर 1556 में बैठे तब से लेकर जब तक उसने रूल किया, बहुत सारे जो राजपूताना वाला एरिया थे उसे कंट्रोल करने की कोशिश करता रहा और बहुत सारे एरिया को अपने कब्जे में ले भी लेता है। लेकिन कुछ एरिया अभी भी ऐसे थे जिसे वो कब्जे में नहीं ले पाया था, उसे हम देखेंगे। बट उसने राजपूतों के साथ टॉलरेंट पॉलिसी अपनाई, साथ जितने भी लोग थे उन्हें अपने यहाँ दरबार में जगह देना, उनके यहाँ वैवाहिक संबंध करना, मैरिज करना। खुद अकबर ने अपनी शादी एक राजपूत प्रिंसेस से की थी जो भारमल की बेटी थी। ऐसे में उसने अपने बेटे की भी शादी राजपूत फैमिली में कराई, तो वो पूरी तरह से टॉलरेंट था। और साथ ही साथ जितने भी अच्छे लोग थे राजपूत समाज में उन्हें वो अपने मंत्रिमंडल में भी जगह देता था। ऐसे कंडीशन में कुछ ऐसे एरिया थे मेवाड़ और मारवाड़ वाले, राजस्थान के राजपूताना वाले, जो अभी भी अकबर के अंडर नहीं आना चाहते थे। उसके पीछे रीजन आप समझ सकते हैं कि इसके ग्रैंडफादर ने जो होली वार वाला कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था वो अभी भी कहीं ना कहीं राजपूताना समाज में बैठा हुआ था। उन्हें लगता था कि वो मुस्लिमों के अधीन हो जाएंगे, उनके अंडर में काम करेंगे, तो उनके लिए एक सेल्फ रिस्पेक्ट वाली बात होती थी। वो कभी भी अकबर के अंडर में नहीं जाना चाहते थे, भले ही अकबर बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर हो, बट उन्हें लगता था ये कम्युनल मामला हो जाएगा कि वो मुस्लिमों के अंडर में या काम करेंगे। तो इस कंटेक्स्ट में हम देखते हैं कि एक मेवाड़ का रूलर था उदय सिंह, उसी का सन आगे राणा प्रताप होगा, वो कभी भी अकबर के अंडर में काम करने को तैयार नहीं हुए। इसी कंटेक्स्ट में Battle of Haldi Ghati होती है। Battle of Haldi Ghati इसलिए इंपॉर्टेंट है, अकबर के लाइफ टाइम में दो ही वॉर बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जो हमने देखा था, जैसे ही उसे गद्दी संभालनी थी, और दूसरा ये Battle of Haldi Ghati है। क्यों इंपॉर्टेंट है आप समझिए मैप के थ्रू कि पर्टिकुलर ये एरिया जो आप रेड वाला देख रहे हैं, ये एरिया छोड़कर लगभग अकबर इन सारे एरिया पे कब्जा कर चुका था। ऐसे में सिर्फ एक छोटा एरिया उसके लिए हमेशा ही आंखों में किरकिरी बना रहता था। उसे लगता था कि वो सब जगह जीत जा रहा है लेकिन यहाँ नहीं जीत पा रहा है। तो Battle of Haldi Ghati है, उसके पहले बैकग्राउंड को हम समझते हैं। देखिए, जैसे ही अकबर रूल करने स्टार्ट करता है 56 में, 60 तक आते आते उसके साथ बैरम खां का भी साथ छूट जाता है। लेकिन वो बार बार जो उदयपुर वाला इलाका है, ये मेवाड़ वाला इलाका, यहाँ के रूलर को उदय सिंह को बार बार एक संधि प्रस्ताव भेजता है, एग्रीमेंट भेजता है कि आप हमारे अंडर में आ जाइए, एक प्रपोजल जस्ट ए ऑफर कि आप हमारे अंडर में काम कीजिए, हमारे साथ हो जाइए, ये पर्टिकुलर एरिया भी हमारा हो जाएगा। बट जो उदय सिंह होता है वो भी उसके अंडर आने को तैयार नहीं होता है। और कहा जाता है कि एक बार उदय सिंह के साथ अकबर की बैटल भी होती है, जिसमें अकबर कोई निर्णय ना होता देख पीछे हट जाता है। तो कहा बहुत सारे जो हिस्टोरियन हैं इसे क्रिटिसाइज भी करते हैं कि अकबर मैदान छोड़कर भाग गया था। ये कितना सच है कितना झूठ उसमें हम नहीं जाते, बट ऐसा इंसिडेंट हुआ था कि अकबर वॉर मैदान से पीछे हट गया था। ये उदय सिंह के टाइम की बात है, जो मेवाड़ का रूलर था। उसके बाद जो उसका सक्सेसर होता है राणा प्रताप, 1572 में रूल करना स्टार्ट करता है। तो फिर अकबर एक बार फिर से ट्राई करता है कि कहीं ना कहीं सन जो है इसका मान जाएगा। वो बार बार संधि प्रस्ताव उसके पास भेजता है, ऑफर लेटर भेजता है। एक बार तो कहा जाता है कि खुद जो अकबर का सन था सलीम, जो बाद में जहांगीर के नाम से जाना जाएगा, वो खुद ऑफर लेटर लेकर जाता है राणा प्रताप के पास, लेकिन वो उसे ऑफर ठुकरा देता है। एक बार फिर वो अपने जो सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन होते हैं मान सिंह, जो उनका फ्रेंड भी है और उनका कमांडर भी है, उसके माध्यम से भी राणा प्रताप के पास ऑफर भेजते हैं, बट उस टाइम भी वो मान नहीं जाता है। तो ऐसे कंडीशन में जो बैटल ऑफ हल्दी घाटी होती है वो होना अब ये निश्चित हो जाता है कि अब कहीं ना कहीं एक बार होगा ही, बैटल होगा ही राणा प्रताप और अकबर के बीच में। इसी कंटेक्स्ट में होता है बैटल ऑफ हल्दी घाटी। तो पहले ये देख लेते हैं कि हल्दी घाटी है कहाँ, ये इंपॉर्टेंट समझना है। तो जो करंट का हमारे ये सदर्न राजस्थान वाला इलाका है, जो ये उदयपुर डिस्ट्रिक्ट है जो करंट में अवेलेबल है, यहीं पर एक हल्दी घाटी है। तो वहाँ पर ही अकबर और राणा प्रताप के आर्मी के बीच में वॉर होता है, बैटल होता है, जिसे बैटल ऑफ हल्दी घाटी के नाम से जाना जाता है। ये कब हुआ है? 18 जून 1576 को। देखिए 72 में उदय सिंह का सन राणा प्रताप गद्दी संभालता है और उसके चार सालों बाद अकबर के साथ उसका वार होता है। देखिए अकबर के साथ वॉर डायरेक्ट नहीं कहा जा सकता, जो मान सिंह था उसके नेतृत्व में सेना भेजी गई थी, कमांडर मान सिंह था, अकबर वहां पर नहीं था। कहा जाता है कि लगभग पूरी तरह से राणा प्रताप वॉर जीत ही चुका था और मान सिंह कमजोर पड़ रहे थे। ऐसी कंडीशन में एक अफवाह फैल गई कि अकबर खुद ही मैदान में आ चुका है, जंग के मैदान में, बैटल में, और जो आर्मी थी अकबर की वो पूरी और ज़्यादा एनर्जेटिक हो गई और बैटल ऑफ हल्दी घाटी है वहाँ पर अकबर की सेना की जीत होती है और राणा प्रताप भाग खड़े होते हैं। भाग खड़े इन सेंस कि वो मैदान छोड़कर पीछे हट जाते हैं और मान सिंह द्वारा पकड़े नहीं जाते। बाद में एक एक इंसिडेंट में उनकी मृत्यु हो जाती है, बट एट ए टाइम बहुत जगह ऐसा मेंशन किया गया है कि यहीं पर उसकी हत्या हो जाती है, बट ऐसा नहीं था। बैटल ऑफ हल्दी घाटी में राणा प्रताप नहीं मारे गए थे, उनका डेथ बाद में होता है। यहाँ से वो भाग जाते हैं, बाद में फिर छापामारी युद्ध जो गोरिल्ला वॉर होता है वो चलता रहता है। लेकिन कभी भी पूरी तरह से अकबर इस मेवाड़ वाले इलाके पर रूल नहीं कर पाता है। ये जीत तो जाता है, इसके बाद बहुत सारे जो रीजन हैं राजपूताना वाले वो उसके अंडर में आ जाते हैं, बट हंड्रेड परसेंट अगर कहा जाए तो अपने लाइफ टाइम में कभी भी अकबर मेवाड़ पर कब्जा नहीं कर पाया था। ये उसकी जो सक्सेसर होंगे उसके आगे सलीम होगा, जहांगीर, वो जाकर उसके टाइम में हम देखेंगे कि इस सारे एरिया पे, मेवाड़ वाले इलाके पे भी उसका कब्जा हो जाएगा। तो इस कंडीशन में Battle of Haldi Ghati होती है अकबर और राणा प्रताप की आर्मी के बीच में, और राणा प्रताप डिफीट होता है। इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसके बाद पूरी की पूरी एरिया लगभग जो राजपुताना एरिया थे वो कहीं सभी लोग उसके अंडर में आने को तैयार हो जाते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। देखिए इसका जो रिलीजियस पॉलिसी है, जो धार्मिक नीति कही जाती है अकबर की, वो बहुत ही टॉलरेंट थी। वो सभी धर्मों के लोगों को बहुत महत्व देता था। स्टार्टिंग में तो कहा जाता है कि अकबर एक कट्टर मुसलमान था, सिर्फ और सिर्फ इस्लाम को ही फॉलो करता था, लेकिन बाद में धीरे धीरे उसने जैसे अन्य सभी धर्मों के विषय में जाना और अच्छी अच्छी बातों को देखा, तब वो सभी धर्मों का सम्मान करने लगा। तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट काम इसने जो रिलीजियस पॉलिसी में की थी, रिलीजियस पॉलिसी में देखते हैं। तो इसने सबसे पहले सभी को फ्रीडम ऑफ वर्शिप दिया, मतलब आप किसी भी धर्म को मानते हो आप अपना धर्म मान सकते हैं, इसमें कोई सरकार हस्तक्षेप नहीं करेगी, राजा कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। साथ ही साथ इसने जजिया कर जो था उसे 1562 में एबॉलिश कर देता है। तो ये जजिया कर क्या था इसे समझ लेते हैं। जजिया कर जो नॉन मुस्लिम लोग थे उन पे लागू होता था। नॉन मुस्लिम जो मुस्लिम को छोड़ के किसी भी धर्म के होंगे उनके जजिया कर लगाया जाता था, आप कोई धर्म मानते हो तो। आप समझिए उस समय जो एक बड़ा एरिया था वो बड़ा पॉपुलेशन हिंदू बहुल था, ऐसे में बहुत सारे हिंदू लोग उसे पसंद नहीं करते थे और इस कारण अकबर की क्रिटिसिज्म भी होती थी। लेकिन अकबर ने अपनी टॉलरेंस पॉलिसी दिखाई और 62 में जजिया को हटा दिया, जजिया कर एबॉलिश कर दिया। अब जजिया कर समाप्त हो गया था तो उसकी जो टॉलरेंट पॉलिसी है वो भी दिखती है। इसके बाद 63 में, 1563 में पिलग्रिम टैक्स, जिसे तीर्थ यात्रा कर भी कहा जाता है, वो उसे अकबर समाप्त कर देता है। अब तो पिलग्रिम टैक्स क्या है इसे समझिए कि मान लीजिए आप करंट में आपको, आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं और आपको इलाहाबाद जाना है, संगम पे आपको स्नान करने जाना है, तो आप समझिए आप वहाँ संगम पे जाएंगे आपको टैक्स ले लिया जाएगा। आपको बनारस जाना है तो आपको टैक्स ले लिया जाएगा। आपको मान लीजिए द्वारका जाना है तो आपको टैक्स लिया जाएगा। कोई भी रिलीजन के हों तो आप पिलग्रिम, आप अगर कोई भी तीर्थ यात्रा पर जाते हैं तो टैक्स लगता था, उसे टैक्स को उसने एबॉलिश कर दिया, हटा दिया। तो दूसरा इसने इंपॉर्टेंट काम किया, पिलग्रिम टैक्स भी हटा ले रहा है 1563 में, और जजिया कर पहले ही 1562 में हटा चुका है। उसके साथ ही साथ उसने फतेहपुर सीकरी में एक इबादत खाना बनाया 1575 में। ये इबादत खाना क्या था, ये देखिए, इबादत खाना ये था कि यहाँ पे वो सभी धर्मों के लोगों को अपने पास बुलाता था और डिस्कस करता था। जिस धर्म में जो अच्छी बातें होती थी उन्हें एक्सेप्ट करता था और जो बुरी बातें लगती थी उसे वो अपने पास एक्सेप्ट नहीं करता था। तो यहाँ पर इसकी जो रिलीजियस पॉलिसी का सबसे एक्सट्रीम कंडीशन दिखता है कि वो सभी धर्मों को समान महत्व दे रहा है और सभी को अपने यहाँ बुलाकर उनके साथ डिबेट कर रहा है। तो एक पॉइंट यहाँ पर याद रखेंगे, इबादत खाना कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में। कब बना? तो 1575 में। साथ ही साथ उसने जितने भी अदर धर्म के लोग थे, हिंदुत्व के लोग, खास करके हिंदू धर्म के लोग थे, क्योंकि मेजर पॉपुलेशन तो हिंदू की थी, तो जो इंपॉर्टेंट पर्सनल थे उन्हें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पोजीशन पर, जैसे मिनिस्टर, सूबेदार, बहुत सारे ऊंचे ऊंचे पद पर, जैसे मान सिंह को देखते हैं, बीरबल को देखते हैं, तो उन पदों पर भी बैठाता है। अगला हम देखते हैं, उसने जितने भी कुरान के अलावा जो अलग अलग धर्मों के जो भी लिटरेचर थे, जो उन्हें अच्छा लगता था, उसका उसने फारसी में अनुवाद कराया स्कल्पचर का। हिंदू धर्म का जो अथर्ववेद था उसे उसने फारसी में अनुवाद कराया, उसकी जो भी अच्छी बातें थी उसे उसने अपने नए धर्म जो उसे इंट्रोड्यूस करना चाहता था उसमें उसने शामिल की थी। एक मजहर याद रखेंगे, मजहर कॉन्सेप्ट है। ये मजहर क्या है समझ लेते हैं। मजहर एज ए फरमान था जो खुद बादशाह जारी कर सकता था। मजहर में क्या था इतना समझ, मजहर को समझने के लिए समझिए करंट के इसके ना सुप्रीम कोर्ट को और पार्लियामेंट से समझते हैं। मान लीजिए कि अगर पार्लियामेंट में कोई कानून बनता है तो उसे एक्सप्लेन करने का पावर किसके पास है? तो सुप्रीम कोर्ट के पास है। सेम चीज़ मजहर में यही होता था। उस समय जो मुल्ला थे, उलेमा थे, उनका पावर बहुत ज़्यादा था। वो जो कानून, जो भी उनकी किताब थी कुरान, उसको एक्सप्लेन करते थे, उसके हिसाब से वो नियम कानून बताते थे। ऐसे में बहुत सारे मुल्ला उलेमा जो है अलग अलग एक्सप्लेनेशन देते रहते थे, कोई कुछ और एक्सप्लेनेशन दे रहा है, कोई कुछ एक्सप्लेनेशन दे रहा है। तो ऐसे में अकबर ने एक मजहर प्रणाली सिस्टम ऑन किया और उसमें उसने डिसाइड किया कि अब किंग के पास, राजा के पास ही पावर होगा कि जो भी बेस्ट एक्सप्लेनेशन होगा कुरान का, जो अकॉर्डिंग टू जो उसके कंट्री के लिए अच्छा होगा वो उसे ही एक्सेप्ट करेगा, और जितने भी अदर एक्सप्लेनेशन होंगे उन्हें वो डिनाई कर देगा, एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पे मजहर सिस्टम जब उसने इंट्रोड्यूस किया तो बहुत सारे जो उलेमा थे, मुल्ला थे, वो उसके अगेंस्ट हो गए। उन्हें लगा कि अब वो कुरान से भी ऊपर अपने आप को अकबर समझने लगा है। इस कंटेक्स्ट में बहुत सारे उलेमाओं ने उसके खिलाफ रिवोल्ट भी किया और उसके खिलाफ एक फतवा भी जारी कर दिया। ये पहली बार था जब अकबर के खिलाफ उलेमाओं ने, मुल्लों ने फतवा जारी कर दिया था कि वो अगेंस्ट द कुरान जाके काम कर रहा है। फिर मुल्ला उलेमाओं के साथ साथ अकबर की एक छोटी सी बैटल होती है जिसमें वो सारे के सारे उलेमाओं को पकड़कर एक बड़े ही स्ट्रॉन्ग जो हार्ड पनिशमेंट होता है वो देता है। तो उसमें हम नहीं जाते। इतना याद रखेंगे मजहर क्या है, एक्सप्लेनेशन ऑफ कुरान का जो पावर है पूरा का पूरा किंग के पास होगा, अकबर के पास होगा। ये मजहर सिस्टम था, ये याद रखेंगे। साथ ही साथ उसने ये हमने देखा ही कि हिंदुओं के साथ वैवाहिक संबंध, मैट्रिमोनियल संबंध स्थापित कर रहे हैं, जो भी अदर धर्म के लोग हैं उन्हें भी अपने यहाँ शरण दे रहे हैं। इस कंटेस्ट में हम देखते हैं कि जैन हो या चाहे क्रिश्चियन हो, वो सबको अपने यहाँ शरण दे रहे हैं। क्रिश्चियनिटी में भी जितने लोग आते हैं, बाहर से लोगों ने दो तीन सालों तक अपने वो दरबार में रख रहा है, जैन मुनियों को भी अपने यहाँ रख रहा था। तो कुल मिला के वो जितने भी अलग अलग धर्म थे उन सब में जो इंपॉर्टेंट बातें थी, जो अच्छी बातें थी, उन्हें वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल करना चाहता था। एक समय ऐसा आ गया कि जब अकबर को लगा कि बहुत सारे धर्म हैं, सभी धर्मों में कुछ अच्छाइयाँ हैं, कुछ बुराइयाँ हैं, तो क्यों ना सभी धर्मों के अच्छी चीज़ों को मिलाकर एक नया धर्म बना लिया जाए। धर्म उसने वर्ड यूज नहीं किया था, उसने आज संप्रदाय वर्ड यूज किया था। उसी संप्रदाय को तौहीद इलाही या दीन इलाही भी कहा जाता है। दीन इलाही वर्ड उस समय यूज नहीं हुआ था, दीन इलाही लगभग उसके बहुत समय बाद यूज होता है, तो याद रखेंगे। उसने दीन इलाही का भी वर्ड यूज नहीं किया, उसने तौहीद इलाही वर्ड यूज किया था। ये एक ऐसा धर्म समझ लीजिए, संप्रदाय समझ लीजिए, जो अदर सभी धर्मों की अच्छी चीज़ों को लेकर एक नए धर्म बनाने का प्रयास था अकबर का, जो काफ़ी हद तक सक्सेस भी माना जाता है और बहुत सारे लोग इसका क्रिटिसिज्म भी करते हैं कि अकबर अब अब सभी धर्मों से अलग हटके एक नया धर्म बनाता है और खुद को ही भगवान घोषित करने की कोशिश कर रहा है। तो ये इसका क्रिटिसिज्म होता है, बट उसने उसकी कोशिश ये थी कि जो भी अच्छी चीज़ें हों सभी धर्मों को उसे लेकर एक अलग धर्म बनाकर एक नया एडमिनिस्ट्रेशन चलाया जाए। और साथ ही साथ उसने कुलह सुलह कुल वाला कॉन्सेप्ट भी लेके आया। सुलह कुल इन सेंस की सारी दुनिया में शांति स्थापित हो, अब कोई वॉर वगैरह ना हो, सभी लोग एक ही धर्म को माने, जो उसने तौहीद इलाही को इंट्रोड्यूस किया था। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अकबर रिलीजियस पॉलिसी बहुत ही लिबरल थी, वो सभी धर्मों को एक समान मानता था, ऐसा नहीं कि किसी लिए क्रूएल हो किसी के लिए सॉफ्ट हो, ऐसा कुछ बिल, बिल्कुल नहीं था। आगे देखते हैं हम, देखिए अकबर का एक फ्रेंड था अबुल फजल, जो उसका बहुत करीबी भी था। उसको ही अकबर ने कहा कि वो जिसके एडमिनिस्ट्रेशन है उसके सारे डिटेल्स या हिस्ट्री लोगों को कैसे पता चलेगी, तो सारे डिटेल्स लिखे और अबुल फजल ने एक बुक लिखी जिसका नाम था अकबर नामा या आईने अकबरी, जो भी समझिए। तो आईने अकबरी से ही अकबर के विषय में जो सारे डिटेल्स हैं वो मिलती हैं। और इसका जो थर्ड चैप्टर है अकबरनामा, यही आईने अकबरी के नाम से जाना गया। इसमें सारा डिटेल एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो भी हम पढ़ रहे हैं, अभी देख रहे हैं, वो सब हमें आईने अकबरी से मिलती है। तो किसने लिखा था? अबुल फजल ने, याद रखेंगे हम। अकबर ने अपने लाइफ टाइम में देखिए बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स भी बनवाए थे। एक बार जब वो गुजरात गया था, गुजरात विजय हुई थी उसकी, जो वहाँ का रूलर था मुजफ्फर शाह, उसे जब वो डिफीट करके वापस आ रहा था तो उसने फतेहपुर सिकरी में एक बुलंद दरवाज़ा बनाया था। ये एक विक्ट्री मेमोरियल के तौर पे उसने बनाया था। कहा जाता है कि अगर आप बुलंद दरवाज़ा को सर ऊंचा के ऊपर देखें तो आपकी सर की टोपी नीचे गिर जाती है। तो ये बहुत ही ऊंचा है, आप फोटो में देख सकते हैं। इसकी निर्माण उसने कराई थी फतेहपुर सीकरी में जब वो गुजरात विजय में जीत कर आता है। तो याद रखेंगे कब बनवाया था, जब वो गुजरात को विन करके आ रहा होता है। साथ ही साथ उसने शेख सलीम चिश्ती की टॉम भी बनवाई है वहीं पर फतेहपुर सीकरी में। तो याद रखेंगे सलीम चिश्ती से बहुत इन्फ्लुएंस था, इन्हीं के नाम पर इसने अपने सन का नाम भी सलीम रखा था, जो बाद में जहांगीर के नाम से जाना जाएगा। और यहीं पर फतेहपुर सीकरी में इसने अपने लिए एक महल भी बनवाया था, जहाँ इसका अभी भी बुलंद दरवाज़ा भी है और सलीम चिश्ती का दरगाह भी है, तो आप जाके अभी भी देख सकते हैं। देखिए 63 ईयर्स के एज में 1605 में अकबर की डेथ हो जाती है और जब उसकी डेथ होती है तो उस समय वो 63 ईयर का था। उसके मरने के बाद उसका सन जहांगीर उसके लिए टॉम बनवाता है। टॉम उसका तो दफनाया वहाँ गया था, लेकिन उसका टॉम बनवाया गया था आगरा के समीप एक सिकंदरा जगह है, याद रखेंगे, सिकंदरा में उसका टॉम है। तो अकबर अभी फ़िलहाल सिकंदरा में दफनाए हुए हैं, उनका टॉम वहाँ पर सिकंदरा में है। तो ये भी एक पॉइंट याद रखेंगे कि अकबर का टॉम कहाँ पर है, सिकंदरा में है, ये हमारे लिए एक पॉइंट बन जाता है। तो दोस्तों इस चैप्टर में देखिए अकबर के विषय में इतने सारा डिटेल में बताया गया है। आगे अगर किसी और चैप्टर में अकबर से रिलेटेड कोई सेक्शन आएगा तो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके बाद जो इसके सक्सेसर आएंगे, जो जहांगीर आएगा, शाहजहां आएगा, औरंगजेब आएगा, उनके विषय में हम एक एक करके आगे डिस्कस करते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही, thank you.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.